हाई ये नाजरीन आज हम आपको अलसी की बिनिया बनाने की रेसिपी देते हैं जो के हमने अम्मी से सीखी है और इसके लिए हमने ये चंदे कशिया ली है जिसमें सबसे पहले तो ग्रीन कार्डमम है यानि के हरी अलाइची 10-12 ये ले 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 और इनके दाने निकाल ले और 200 200 ग्रैम्स जो है वो हमने शूगर ली है रोशूगर इस्तेमाल की है आप चाहें तो वाइट शूगर ले सकते हैं घी लिया है 200 ग्रैम्स देसी घी है प्यूरिफाइट बटर और आटा लिया है वीट फ्लार जो होता है ये भी 200 ग्रैम्स है घी चीनी और आटा ये तीनों च फ्लेक्स सीड भी कहते हैं अब इसको हमने एक पैन में ड्राय रोस्ट कर लेना है जब यह थोड़ी सी डाक हो तो फिर आप इसको फोरी तोर पर पैन में से उतार लें इसमें ओयल होता है तो यह बड़ी तेजी से जलती है यह प्लेट बाइट है इस वजह से यह आपको बहु पैन में डाला है और उसमें बादाम तल लेने हैं ज्यादा ना लाल कर लें चुँके यह फिर कड़वे हो जाते हैं बिल्कुल जब थोड़ी सी गिरियां लाल हो डार्क हो जाएं थोड़ी सी लाइट रह जाएं तो समझें कि उस वक्त यह तयार है और आपने इनको निकाल लेना है अब जो घी बचा है उसमें हमने 200 ग्रैम्स आटा जो था वो डाल देना है और उसमें हमने बाकी का घी भी शामिल कर लेना है घी नहीं होगा तो आप इसे भून नहीं सकते लोग पूछते हैं कि थोड़ा डालने कम डालने घी मुजिर है तो यह चीजें बनानी घी के बगएर मुम्किन नहीं है आपने इसको ऐसा पतला करना है आटे को फिर यह भूना जा सकेगा वरना आप इसको भून ही नहीं सकते अब हमने इसमें ग्रीन कार्डमम डाल दी है हमको दाने मुँ में आना पसंद नहीं इस वजह से हमने अम्मी को यह अलाई सियां खोलने नहीं थी वरना चाहें तो थोड़ा सा क्रश करके डालने दानों को और जब यह आटा बिल्कुल कड़ी हुई चाय की तरह दिखाई देने लगे उस वक्त आपने इसको स्टोव पर से उतारना है अब आपने हाफ कप पॉर्टर जो है वो उसी पैन में लेना है और उसमें श हंडे होने देना है और फिर आपने अलसी को पीसना है यह जो मशीन है यह कोशिश तो हमने की है कि इसमें पिस चाये लेकिन सवाली पैदा नहीं होता एक तो दाने टूटेंगे बाकि सारे के सारे साबुत हैं तो यह जो हमारा मैजिक बुलिट है यह वाकई मैजिक हैं और इनको हमने थोड़ा थोड़ा तोड़ देना है पीसना नहीं है कुछ चीजों के लिए यह मेशीन बहुत अच्छी है इसका जवाब नहीं जो काम यह करती है वह बहुत अच्छा करती है लेकिन बिल्कुल बारीक पीसने के लिए मैजिक पुलिट जैसा कोई नहीं है तो ये देखिए बादाम विल्कुल दानेदार गिरियां वो टूट गही है बहुत करंची हैं बहुत मसेदार हैं ये इस वक्त और ये देखिए अलसी का पाउडर किसे तरह बहतरीन दोरपर अलसी को इस मशीन ने बारीक पीसा है अब जो है वो चाश देखते हैं चाश जो है ये देखिए जब ऐसी हो जाए इसको गोर से देखें और बार बार देखें कि स्पून जब अम्मी ने उंचा किया है तो उसमें से जो कत्रा गिरता है उसकी तार बनती है उस वक्त आपने उबलते उबलते में बादाम और अलसी जो है उसका पाउटर डाल देना है साथ ही आटा जो आपने भूना था वो भी इसमें शामिल कर देना है और जरा सा यह हिला कि आपने स्टोफ की आँच जो है वो बंद कर देनी है इसको अब पकाने की जरूरत नहीं है एक मिनट पकाया होगा और फिर आच बंद करके आपने इसको अब थंडा होने देना है पास ही खड़े रहना है और देखते रहना है कि जब यह उस स्टेज पर आए कि आप इसके बॉल्स बना सकें पिनिया बना सकें थंडा हो जाएगा तो फिर नहीं बनेंगी तो यह पराने वक्तों में तो कहते हैं कि हाथ बिल्कुल लाल हो जाया करते थे हमने भी बच्पन में अम्मी के साथ बहुत बनाई हुई है बड़ा मुश्किल काम था आजकल तो यह गलफ्स बगहरा ने यह चीज़ें इतनी आसान कर दी हैं बनानी कि मोटे गलफ्स लें अच्छे और आप उस से यह पिनिया जो है यह बना ले बड़ी थे जिस बड़ी अच्छी 2-3 लोग बनाएं ज्यादा बनानी हो तो फिर बन सकती है वरना यह है कि चाहए आप जितनी ही तेजी से इंको बना लें यह सूक जाती है तो यह देखिये पिनियां जो है यह बलकुल तयार ह सुनने में आता है कि जोडों वगारा की दर्द के लिए, घुटनों की दर्द के लिए ये बहुत अच्छी है, ज्यादा डीटेल का हमें इस बारे में इल्म नहीं, एक authentic recipe थी, एक old-fashioned traditional recipe थी, हमने सोचा कि इसको save कर लें, आजकल तो वैसे ही in seeds वगारा का काफी नाम और शोहर कि नहीं कुट सकति बू fy एक बारे में और शोहर सेचा कर वारा, कूarna को कि अचो हुआ है, एक भ में वाराटी वगार हो को कि ही नाम काने में, और श dejar कर दो सुटनों को कि बारत system हो आम में पalayन को कि आपनादाओ